दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि ज्ञानवापी मस्जिद का जो मामला है वो कोर्ट में चल रहा है। उसी के बीच एक बहुत बड़ा खुलासा सामने आया है और खुलासा करने वाले कौन हैं, आप जो ये तस्वीर देख रहे हैं ये हैं, इनका नाम है महंत गणेश शंकर उपाध्याय। ये वहीं के एक मंदिर के पुजारी हैं और बचपन से मस्जिद जाया करते थे, ज्ञानवापी मस्जिद जाया करते थे, वहाँ पर घंटों समय बिताते थे और चश्मदीद बनकर ये खुलासा किए हैं। अभी स्क्रीन पर आप लोगों को खबर दिखाऊंगा ये क्या कह रहे हैं। ये जो फव्वारा है, जो हिंदू लोग, जो कई हिंदू संगठन के लोग जो शिवलिंग मान रहे हैं और मुस्लिम इसे फव्वारा बता रहे हैं, तो ये चश्मदीद बनकर यानी बचपन से देखते आ रहे हैं, इन्होंने क्या कुछ कहा है, शिवलिंग है या फव्वारा है, स्क्रीन पर आप लोगों को दिखाऊंगा और बाद में इस महंत के लिए लोगों का क्या कहना है वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। लेकिन सबसे पहले देखिए खबर आपकी स्क्रीन पर देखिए। महंत गणेश शंकर उपाध्याय का कहना है कि ज्ञानवापी मस्जिद सर्वे में जो शिवलिंग जैसी आकृति मिली है वो शिवलिंग नहीं है बल्कि फव्वारा ही है। उन्होंने कहा कि हम लोगों ने बचपन से देखा है, सैकड़ों बार वहां गए हैं। ये बचपन से फव्वारा देखते आ रहे हैं और वहीं के हैं, चश्मदीद हैं। तो लोगों का ये कहना है कि जो दूर दराज से आते हैं, जो शिवलिंग बताते हैं, वो जो दूर दूर से आते हैं उन लोगों को ज़्यादा जानकारी रहेगी या इन महंत को ज़्यादा जानकारी रहेगी। बहरहाल इस महंत के लिए लोगों का क्या कहना है वो भी ज़रा देख लीजिए। एक यूज़र लिखते हैं, महंत जी की हिम्मत और सत्य बोलने की ज़रूरत काबिल कद्र है, तारीफ़ कर रहे हैं। दूसरा यूज़र कहते हैं, अब कुछ लोग आएंगे और महंत को हिंदू द्रोही घोषित कर देंगे। और एक यूज़र कहते हैं, जो लोग मंदिर तोड़कर मस्जिद बना रहे थे, क्या वह लोग शिवलिंग को नहीं तोड़ पा रहे थे? और जो मुसलमान उसमें अब तक नमाज पढ़ते आ रहे थे, क्या उनको भी शिवलिंग नहीं दिखाई दिया ताकि उसको किसी तरह गायब कर दिया जाए? लेकिन छोड़िए, ताकत के आगे सबूत क्या होता है। मतलब लोगों का ये कहना है कि अगर मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई गई है तो मंदिर तोड़ने के बाद शिवलिंग को क्यों छोड़ दिया? अगर मस्जिद बनानी होती, कब्जा करना होता तो शिवलिंग को भी गायब कर देते, लेकिन क्यों छोड़ा? क्योंकि लोगों का कहना है कि वो शिवलिंग नहीं, वो फव्वारा है। साथ ही साथ ये भी लोगों का सवाल है कि जो वहीं के हैं, जो महंत हैं, जो देखे हैं, चश्मदीद हैं, बचपन से वहीं रहते आ रहे हैं, उनका ये कहना है कि शिवलिंग नहीं बल्कि ये फव्वारा है। और जो दूर दराज वाले हैं, जो मीडिया वाले हैं, वो लोग कह रहे हैं शिवलिंग। तो आप किन की बात मानी मानिएगा, आप comment में बता सकते हैं। हालांकि ये मामला कोर्ट में चल रहा है, बाद में क्या होने वाला है वो बाद में बताया जाएगा। फिलहाल आप लोग comment करिए, राय दीजिए। जो लोग नए आए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करिए।